नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त पुनीत कुमार ओझा। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर आप सबसे बातचीत करेंगे और वो विषय है Ayurveda एवं Yoga भारत के soft power के रूप में। अब दोस्तों, यहाँ पे ये गौर करना ज़रूरी है कि Ayurveda और Yoga को soft power मैंने क्यों कहा या इसे soft power के रूप में पूरी दुनिया क्यों कह रही है। इसके पीछे बहुत ही आ, ठोस कारण है। दोस्तों, आप सबने देखा होगा कि Yoga को पूरी दुनिया में ने मान्यता दी है और धीरे-धीरे अब वो मानसिकता भी बदली है कि Yoga एक धर्म विशेष का एक पद्धति नहीं है, बल्कि ये स्वस्थ रहने की एक बेहतरीन प्रणाली है। दोस्तों, पिछले कुछ अगर दशकों की बात करें तो लोगों की मानसिकता में बहुत ही ज़्यादा परिवर्तन आया है। लोग अपने स्वास्थ्य को लेके बहुत ही जागरूक हो गए हैं, पहले से ज़्यादा ध्यान भी दे रहे हैं और पहले से ज़्यादा सुविधाएँ भी अब मौजूद हो गई हैं। लेकिन इन सबके बीच एक बड़ी जो चिंताजनक बात है वो ये है कि इतनी सुविधाओं के बावजूद भी लाइफस्टाइल डिजीजेस में बहुत ही बढ़ोतरी हो रही है और ये सिर्फ हमारे देश की बात नहीं है बल्कि पूरी दुनिया में। दोस्तों, डायबिटीज बहुत ही कॉमन आजकल देखा जा रहा है। उसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जैसे आजकल आपने थायराइड के केसेस में बहुत ही ज़्यादा इजाफा देखा होगा पूरी दुनिया में। ये सब कहीं ना कहीं से हमारे लाइफस्टाइल से रिलेटेड है। अब दोस्तों, हम इसे किस तरीके से Yoga से कनेक्ट करेंगे, क्या क्यों यहाँ पे Yoga एक बहुत ही बड़ा, एक बहुत ही बेहतरीन, एक उपयोगी हथियार साबित हो सकता है एक मनुष्य के स्वास्थ्य के लिए, इसके बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों, Yoga का सीधा मतलब ये है कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए, तन और मन को पूरी तरीके से ऊर्जावान बनाए रखने के लिए हम Yoga के माध्यम से पूरी प्रणाली को बेहतर करते हैं। बहुत सारे आसन होते हैं, ध्यान होता है, प्राणायाम होता है और इन तमाम चीज़ों को अगर हम एक साथ मिला दें तो इसे आप सामूहिक तौर पे Yoga कहते हैं। अब दोस्तों, इसके परिभाषा में अगर आप देखेंगे तो सबके सबकी अलग-अलग मान्यताएं हैं, सबकी परिभाषा अपने अपने अलग तरीके से है। लेकिन अगर हम Yoga को एक आम भाषा में समझने की कोशिश करें तो विभिन्न प्रकार के जो आसन होते हैं, जो श्वास प्रश्वास को नियंत्रित करने की जो इसमें प्रक्रिया समझाई गई है, ये जाहिर सी बात है कि अगर हमारी श्वसन तंत्र मजबूत होगा, हमारा फेफड़ा मजबूत होगा, हमारे शरीर की जो आंतरिक क्रियाएं हैं वो बेहतर होंगी, जो मैकेनिज्म होगा वो बेहतर होगा, तो जाहिर सी बात है एक मनुष्य किसी भी प्रकार के संकट को बहुत अच्छी तरीके से उसका सामना कर सकता है। और अगर किसी भी प्रकार की ऐसी रोग की स्थिति आती है तो वो जानलेवा बिल्कुल भी साबित नहीं होगा।
कम से कम उसमें उस बीमारी से लड़ने के लिए एक अद्भुत क्षमता होगी। अब दोस्तों, अगर हम बात करें कि माइंडसेट कैसे चेंज हुआ है पिछले कुछ कुछ वर्षों में, तो अब मैं यहाँ पे सऊदी अरब का उदाहरण लेना चाहूँगा। दोस्तों, पिछले काफ़ी समय से आ, कुछ ऐसी मान्यताएँ लोगों की थी दुनिया भर में। अक्सर ऐसा लोग मानते थे कि योगा हिंदू धर्म से जुड़ा हुआ कोई एक ऐसा उपाय है या इसमें कुछ धर्म की बात है। लेकिन धीरे धीरे लोगों ने इसे समझना शुरू कर दिया कि इस ये किसी एक धर्म की बात नहीं है, बल्कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए एक अचूक उपाय है। वहाँ के एक एक्टिविस्ट के लंबे प्रयास से अब वहाँ पे वहाँ के पर्यटन मंत्रालय ने योगा को एक वहाँ पे हम ऑफिशियल मान्यता दी हुई है और वहाँ योगा स्टूडियो में लोगों को आके अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए पूरी तरीके से एक प्रणाली उपलब्ध कराई गई है। दोस्तों, इन चीज़ों से साबित होता है कि जब जब मनुष्य के स्वास्थ्य की बात आएगी और उससे जहाँ बेहतर लगेगा कि हाँ ये बेहतर है, तो वो कभी ना कभी उसे अब ज़रूर ज़रूर अपनाएगा। और मेरा ये मानना है कि आ, हर जगह हम सिर्फ एक पर्टिकुलर लेंस से किसी एक अच्छी चीज़ को ना देखें, बल्कि हम ये सोचें कि अगर वो शरीर को स्वस्थ रखने की बात है तो उसे हम खुशी खुशी उसे अपनाएं। अब दूसरा पक्ष है Ayurveda. Ayurveda को भी क्यों एक soft power के रूप में पूरी दुनिया देख रही है, उसके बहुत सारे कारण हैं। दोस्तों, अगर हम कोरोना इस महामारी से अगर हम जोड़ के देखें तो काढ़े का जो एक महत्व लोगों ने समझा, वैसे जो हमारे पुराने लोग थे वो तो पहले भी इन चीज़ों के बारे में जानते थे, बल्कि वो रोज़ाना सेवन किया करते थे, ये उनकी लाइफस्टाइल में शामिल था। लेकिन बीते कुछ दशकों में जो खान पान की पद्धति है या जो लोगों का लाइफस्टाइल है, बहुत सारी भागम भाग जो आजकल लाइफ में चल रही है, उससे बहुत सारे खान पान जो सही तरीके होते थे या जो हमारे पारंपरिक वो तरीके थे जो कि हमारे पूर्वज, जो हमारे शास्त्रों में या जिस तरीके से उन Ayurveda की पुस्तकों में वर्णित किया गया है मनुष्य को स्वस्थ रखने के लिए, उसमें कहीं ना कहीं से हम कोसों दूर से हो गए थे और उसे पूरी तरीके से फॉलो नहीं कर पा रहे थे। लेकिन इस कोरोना के दौर ने फिर से साबित कर दिया कि वो जो हमारी पारंपरिक पद्धतियाँ थीं वो कहीं से भी एक कहीं से भी इस तरीके की बात नहीं थी कि आप इसे ये सोचें कि ये उस ज़माने की बात थी, बल्कि वो पूरी तरीके से वैज्ञानिक थी। दोस्तों, पहले के ज़माने में आज जैसी इतनी दवाएँ और बहुत सारे जो आजकल टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स हैं ये बिल्कुल नहीं थे। यानी कि लोगों के पास सिर्फ वही पारंपरिक पद्धति थी जिसको अपना के लोग पूरी तरीके से स्वस्थ रहते थे।
काढ़ा एक ऐसा लोगों के सामने एक ऐसा मतलब आप कह सकते हैं कि एक अचूक उपाय के रूप में सामने आया कि लोगों को आश्चर्य हुआ ये जान के, बल्कि हमारे देश नहीं बल्कि पूरी दुनिया ने इसको मान्यता दिया, दुनिया पूरी आश्चर्य कर रही है कि ये जो Ayurveda का एक प्रयोग है इसने मनुष्य को स्वस्थ रखने में अहम भूमिका निभाई। देखिए दोस्तों, काढ़े का अगर आप तात्कालिक प्रभाव देखें तो जाहिर सी बात है ये काढ़ा कोरोना या किसी बीमारी को रोकने की गारंटी नहीं है, बल्कि काढ़ा हमारे शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत करने में बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इसमें विभिन्न प्रकार की जो चीज़ें हम एक अनुपात में डालते हैं वो इसमें महत्वपूर्ण होता है। जाहिर सी बात है विभिन्न प्रकार की जो औषधियाँ हैं, जो कुछ ऐसे औषधीय पौधे हैं, कुछ ऐसे मसाले हैं जिनका कि अपना एक विशेष गुण है और वो विशेष गुण हमारे शरीर के पूरे मैकेनिज़्म को बेहतर रखने में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। उदाहरण के तौर पे आप देखें तो काढ़े में मुख्य रूप से पाँच या छः चीज़ें ऐसी मिलाई जाती हैं। हालांकि आप अपनी सुविधा के अनुसार या फिर जिस प्रकार की आवश्यकता है उसके अनुसार आप उसमें कुछ और भी चीज़ों का इजाफा कर सकते हैं, लेकिन मोटे तौर पे उसमें क्या होता है कि काली मिर्च हो गई, लौंग हो गया, दालचीनी हो गई, अजवाइन हो गया और अगर पीपल पीपली इत्यादि अगर आप उसमें डालते हैं तो ये मुख्य रूप से औषधि पौधे हैं और ये बड़े ही सहजता से कहीं भी मिल जाते हैं। इन तमाम चीज़ों को मिल पानी में एक निश्चित समय तक उबाल करके और फिर उसे छान कर अगर हम पीते हैं तो इससे बहुत लाभ होता है, जो कि लोगों ने स्पष्ट अनुभव किया है इस कोरोना के दौर में। अब दोस्तों यहाँ पे एक बात तो साबित होती है कि इतना छोटा उपाय इतना बेहतर रिजल्ट दे रहा है। कहीं ना कहीं से सिर्फ हमारे देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया ने ये बात समझी है कि हमें इसको अपनाना चाहिए। ये अब तक हमारे पास कैसे नहीं, हमें इस इसके बारे में ज्ञान था या अब तक हमारे पास ये क्यों नहीं पहुंचा था। जाहिर सी बात है दोस्तों, अक्सर कहा जाता है कि जब जब आवश्यकता होती है तब तक कुछ नई बातें लोगों के सामने आती हैं और यहाँ पे हम सबको गर्व करना चाहिए कि भारतवर्ष के लिए या हम भारतीयों के लिए ये कोई नई बात नहीं है, बल्कि हमारी संस्कृति, हमारे देश की ये तो परंपरा रही है। प्राचीन समय से ही हमारे ऋषियों, मुनियों और Ayurveda के जो बहुत बड़े-बड़े प्रणेता रहे हैं, उन लोगों ने आ, आम जनमानस के लिए, के स्वास्थ्य के लिए ये अचूक उपाय हम सबको दिए हैं। दोस्तों ये एक एसेट है हमारे देश के लिए, ये वरदान है या यूँ कह लें कि एक संजीवनी है जिसने कि साबित भी कर दिया इस दौर में।
दोस्तों, soft power यहाँ पे इसलिए कहना प्रासंगिक होगा, चाहे वो Ayurveda हो चाहे Yoga हो, क्योंकि इन दोनों पद्धतियों ने दुनिया को एक नवीन आयाम दिया है स्वस्थ रहने के लिए। दोस्तों, Ayurveda की अगर बात करें तो तात्कालिक तौर पे निश्चित ही ये आ, किसी बीमारी को ठीक करने में या किसी समस्या को दूर करने में तात्कालिक तौर पे उतना महत्वपूर्ण ना हो या उतना इफ़ेक्टिव ना हो, लेकिन अगर आप बात करेंगे लॉन्ग इम्पैक्ट की तो इसके बहुत ही बेहतरीन प्रभाव देखने को मिलते हैं। दोस्तों, सबसे बेहतरीन बात Ayurveda की यह है कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं। देखिए, दुनिया में तमाम औषधि जो पद्धतियां हैं सबका अपना अपना महत्व है। यहाँ पे मैं किसी को सुपीरियर या किसी को इन्फीरियर नहीं कह रहा हूँ, बस मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो Ayurveda की खास बात इसे इसलिए अलग बनाती है कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। साथ ही इसमें शरीर को जो एक ऊर्जा मिलती है, जितना मजबूत आपका ये जो ये सारी चीज़ें होती हैं, हमारा जो प्रतिरक्षा तंत्र है, वो किसी भी प्रकार की अचानक से आने वाली बीमारी या किसी भी प्रकार की ऐसी चीज़ जो कि हम कभी कल्पना नहीं कर सकते हैं कि हाँ ये भी एक बीमारी के रूप में दुनिया के सामने आ सकता है, उन तमाम जानी अनजानी बीमारियों से एक तरीके से मदद करता है आपको लड़ने में। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं से ये साबित होता है कि जो बेहतर चीज़ है उसके बारे में हम उसे और तब बेहतर बना सकते हैं जब हम इसके महत्व को समझें, इसके बारे में ज़्यादा ज़्यादा शोध करें और लोगों को उसमें रोज़गार की संभावनाएं भी दिखें। और यहाँ दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात मैं और जिक्र करना चाहूँगा। दोस्तों, केरला Ayurveda का नाम पूरी दुनिया में सब लोग जानते हैं। अभी पिछले कुछ वर्षों की बात है, एक बड़े ही फेमस फुटबॉल स्टार हैं, इंटरनेशनल फुटबॉल स्टार काका, जो कि ब्राज़ील के खिलाड़ी हैं, उन्हें एक बहुत ही गहरी चोट आई थी बहुत वर्षों पहले खेल के दौरान, और उन्होंने दुनिया के तमाम देशों में जाके इलाज कराया, बहुत सारे पैसे खर्च किए, लेकिन उन्हें पूरी तरीके से राहत नहीं मिला। लेकिन जब वो केरला में आए, केरला आयुर्वेदिक पद्धति को उन्होंने अपनाया, तो उन्होंने ये देखा कि ये पूरी तरीके से अब उस समस्या से वो मुक्त हो चुके हैं। और उन्होंने इसके बारे में एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से लोगों को लिखा, बहुत ही काफ़ी अच्छा उन्होंने अच्छा खासा नोट लिखा इसके बारे में, और लोगों को ये बताया है कि दोस्तों, बीमारी को ठीक करने में जो बेहतरीन काम Ayurveda करता है वो शायद अब तक मैंने कहीं और जगह अनुभव नहीं किया। तो दोस्तों, ये एक छोटा सा उदाहरण था कि जब लोगों को फ़ायदा मिलता है और बात अगर पूरी तरीके से निरोग होने की आती है तो जाहिर सी बात है Ayurveda का नाम जहन में हमारे निश्चित तौर पर आता है।
दोस्तों, वैसे बातें तो बहुत लंबी हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ और मैं मुद्दों का जिक्र करके मैं अपनी बात को यहाँ पे समाप्त करना चाहूँगा। अब यहाँ पे मैं एक बात और आप सबसे बताना चाहूँ, चाहता हूँ दोस्तों कि अगर हम रोज़गार की बात करें तो पिछले कुछ वर्षों में हमारे सरकार की तरफ से बहुत ही ज़्यादा इसमें फ़ंड भी दिए जा रहे हैं और काफ़ी सारे ऐसे प्राइवेट सेक्टर के खिलाड़ी भी जो प्राइवेट सेक्टर के टॉप कॉरपोरेट लीडर्स हैं वो भी इसमें आ रहे हैं, क्योंकि उनको दो दो चीज़ें यहाँ दिख रही हैं। एक तो उनको फ़ायदा भी दिख रहा है, दूसरा ये दिख रहा है कि इसका आने वाले समय में एक बहुत बड़ा मार्केट होने वाला है। और छात्रों की अगर बात करें तो पिछले कुछ दशकों में उतना इसमें रुचि नहीं था, क्योंकि इसमें रोज़गार की संभावना कम दिखती थी। जाहिर सी बात है कि जब तक हम किसी चीज़ को एक व्यापक तौर पे अगर उसको मान्यता मान्यता तो है ही, अगर उस, लेकिन अगर उसे हम फंड ना दें या उसके बारे में ज़्यादा ज़्यादा हमारे पास लोगों को जानकारी ना हो तो उतना प्रभावी नहीं होता है। लेकिन अगर एक बार उससे फंड मिलने लगे और सरकार की तरफ से उसमें विशेष पहल की जाए तो उसका असर दिखता है, जो कि अभी दिख रहा है। अब छात्रों ने Ayurveda को एक करियर के तौर पे लेना शुरू कर दिया है। बहुत ही इसमें काफ़ी सारे इंटरनेशनल कोलेब्रेशन भी हो रहे हैं और दुनिया के उन तमाम विकसित देशों में भी इस बात को लेकर चर्चा हो रही है कि भारत की ये जो अद्भुत पद्धति है Ayurveda, इसमें रोगों को ठीक करने के लिए, शरीर को निरोग रखने के लिए अद्भुत क्षमता है। अमेरिका में बहुत सारे ऐसे प्रयोग हो रहे हैं, बहुत सारे रिसर्च हो रहे हैं जो कि हल्दी के बारे में, तुलसी के बारे में या ऐसी जितने भी औषधि हमारे यहाँ जो पौधे हैं इनके बारे में काफ़ी रिसर्च हो रहा है। दोस्तों, अब, अब ये ज़रूरी है कि इसे हम अपने देश में भी बेहतर तरीके से लागू करें, तो वो दिन दूर नहीं जबकि एक, एक स्वास्थ्य के क्षेत्र में एक क्रांति के रूप में हमारे लिए साबित होगा। दोस्तों, इन तमाम बातों को लेकर मैं एक और बात कहना चाहूँगा कि जो लाइफस्टाइल डिजीज़ेस की हमने यहाँ पे बात की थी उसमें मोटापा एक बहुत बड़ी समस्या बनता जा रहा है लोगों के लिए। और जाहिर सी बात है, अगर किसी कोई व्यक्ति मोटापा से ग्रसित हो गया तो उसे बहुत सी जो बीमारियाँ हैं वो निश्चित तौर पे संभावना रहती है कि इसे सबसे पहले प्रभावित करेंगी। अमेरिका जैसे दुनिया के विकसित देश भी इस समस्या से बुरी तरीके से परेशान हैं और भारत से ही दुनिया के उन तमाम देशों में, क्योंकि फास्ट फूड खाने की जो परंपरा है, इससे जाहिर सी बात है ओबेसिटी एक बड़ी समस्या के रूप में हमारे सामने आता जा रहा है। और Ayurveda में वो क्षमता है जो कि इससे बेहतरीन तरीके से लड़ सकता है और पूरी तरीके से इस समस्या को दूर करने में सक्षम है। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप सबको मेरी जानकारी बेहतरीन लगी होगी। अगर आप सबको ऐसा लगता है कि ये जानकारी आपके लिए लाभप्रद रही तो इसमें इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you so much guys. जय हिंद, जय भारत।